प्रधान मंत्री राजिस्थान दौरे पर भगवान देव नाराण जनमुस्व में हुए शामिल जी ट्वेंटी समों की दो दिरसी स्टाटप ट्वेंटी बैठक हैदराबाद में शुरू राज्यस्थरी युवा महुत्सव और लोग का हित्य सम्मेलन का राइपुर में हुआ रंगारन आगाज और प्रधान मंत्री कलमन की बातकालिकरम में देश विदेश के शोताओं के साथ करेंगे अपने विचार साजहा नमस्कार आप देख रहे हैं दूर दशन समाचार मैं हूँ शुब्रा भट्टाचारे अब समाचार विस्तार से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी आज राजस्थान दौरे पर हैं इस दौरान वे आसिंद में मालसेरी डूंगरी परसित भगवान देव नारायन के मंदिर में दर्शन करने गए उन्होंने भगवान देव नारायन के जनमुच्व पर आयोजित जनसभा को भी संबोधित किया इस मौके पर प्रधान मंत्री ने कहा कि वे भगवान देव नारायन का आशिरवार देने आये हैं उन्होंने कहा कि राजस्थान में स्रजन उत्साह और उत्सव दिखाई देत है तो हरों की धर्ती है यहां स्रजन है उत्साह और उत्सव भी है परिशम और परुपकार भी है शौर यह यहां गर-गर के सवस्कार है रग राग राजस्तान के परियाय है उत्तराही महत्वा यहां के जन जन के संगर्स और संयम का भी है यह प्रेरणास्थली भारत के अनेक गवर्वशाली पलों की व्यक्तित्वों की साक्षी रही है तेजासी से पाबू जी तक गोगा जी से रामदेव जी तक बपा रावल से महराणा प्रताप तक यहां के महपुरुशों, जननायकों, लोक देवताओं और समाज सुधारकों ने हमेशा देश को रास्ता दिखाया है प्रधान मंत्री ने कहा कि राजसान में पशुपालन की परंपरा है, उन्हों ने कहा कि उनकी सरकार पशुपालक टिसानों को क्रेडिट कार्ड की सुविधा दे रही है G20 समुँ की दो दिन की स्टार्टप 20 बैठक हैदराबाद में शुरू हो कई है बैठक में परेटन मंत्री जी किशन ब्रेड़ी, G20 शेरपा अमिताप कान, स्टार्टप 20 के अध्यक्ष चिंतन वैशनव, G20 और 9 विशेश आमंत्री देशों के लगभग 180 प्रतिनिधियों तथा स्टार्टप से जुड़े लोगों, निवेशकों और नवाचारियों ने ह परेटन मंत्री जी किशन ब्रेड़ी ने प्रतिनिधियों से भारत के विशेश करसांस्कृतिक महत्र के परेटन स्टलों की यात्रा करने का अनुरूद किया, उन्होंने कहा कि वर्ष 2016 में लगभग 200 स्टार्टप ही थे, लेकिन प्रधान मंत्री नरेंद्रमोधी के जी ट्वेंटी शेर्पा अमिताप कांत ने कहा कि विज्ञान और प्राद्योगी की को बढ़ावा दिये जाने के कारण देश में स्टार्टप के ख्षेत्र में उल्लेखनी अप्रगती हुई है कारेक्रम में वानिजी मंत्री पियुष गोयल ने वीडियो संदेश के माध्यम से कहा कि भारत को विक्सित बनाने में नवाचार की भूमिका सरवाधिक महतपूर्ण होगी उन्होंने कहा कि नवाचार ही आर्थिक और सामाजिक विकास का अधार होगा और अब देश के कैक्षेत्रों में स्टार्टप की संख्या काफी बढ़ गई है स्टार्टप ट्वेंटी समों दुनिया भर में स्टार्टप के लिए सहमती के आधार पर माहौल बनाने की दिशा में काम करेगा राज्यस्तरी युवा महोचसाव और लोक साहित्य सम्मेलन का रंगारंग आगास हो गया मुख्य मंत्री भुपेश बगेल के संदेश के साथ स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंग टेकाम ने दीप रज्वलित कर महोचसाव का शुभारंब किया इस मौके पर युवा कल्याण एवं खेल मंत्री उमेश पटेल और महिला बालविकास मंत्री अनिला भेंडिया मौजूद थी शुभारंब समारों में राज्यगीत अरपा पैरी के धार की प्रस्तुती दी गई साथी 36 गढ़ी लोक गीत और लोक नृत्य करमा राउतनाचा, पंथी, सरहुल, सुवा बस्तरिया नृत्य की आकरशक प्रस्तुती भी युवा महोचसाव में देखने को मिल रही है स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेम साय सिंग टेकाम ने युवा महोचसाव के बारे में जानकारी दी में 38 विधाय सामिल हो रहे हैं जिसमें 24 सास्कितिक विधाय हैं लोक निट, लोक गित, हिकांकी नाटक, सास्त्री निट, सास्त्री गैन, सास्त्री वादन, और खेल में गेडी, साभी हमनों देखा, खेडी, फुगली, भावरा, कबड़ी, खोखो, कुस्ती और अन्विभा जिगता भी है, चित्रकला पर जिगता भी है, फुष्ट, फेस्टीबल, तमाम चीजों को यहां पर रखा गया है, इसमें कुल 2877 प्रतिभागी भाग ले रहे हैं वहीं युवा कल्यार्ण मंत्री उमेश पटेल ने कहा कि इस महुसब के जरिये हमारी कला और संस्कृति को भी एक मंच मिलता है हमारी संस्कृति कला को भी युवा उस्साव के माध्यम से एक सम्मान और एक मंच प्रदान किया जाए दूरस तंचल के चाहे वो बस्तर हो चाहे सरगूजा हो चाहे हमारे बिलासपूर हो दूर्ग हो वहां से भी लोग इस आयोजन में उपस्तिती अपनी दर्च कराते हैं युवा महोत्सव में 36 कड़िया खेल जैसे कि फुगडी, भौरा और गेडी दोड की स्परधाएं होगी महोत्सव में 36 कड़ि संस्कृति से संबंधित चित्रकला, 36 कड़ की पारंपरिक वेश फूशा और व्यंजनों का फूट फेस्टिवल का आयोजन होगा इस महोत्सव का आगामी 30 जनवरी को समापन होगा आकाश्वाणी ने मन की बात कारिक्रम की 100 वी कड़ी के लिए प्रतीक चिन्ह बनाने की प्रतियोगिता शुरू की है शोता इस कारिक्रम के लिए प्रविष्टी एक फरवरी तक भेज सकते हैं प्रतियोगिता के लिए तैयार किया गया डिजिटल प्रतीक चिन्ह ऐसा होना चाहिए जिसका उप्योग किसी भी प्लेटफॉर्म पर किया जा सके विजेता को पुरसकार स्वरूप एक लाख रुपए दिये जाएंगे प्रतियोगिता संबंधी विवरन माई गौफ डॉट इन पर उपलब्द है गौरत लग है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी कल सुभग ग्यारा बजे आकाश्वानी से मन की बात कारिक्रम में देश विदेश के श्रुताओं के साथ अपने विचार साज़ा करेंगे ये इस मासिक कारिक्रम की संतानवी और इस वर्ष की पहली कड़ी होगी अखिल भारती विद्यार्थी परिशत ने राजनान गाव में गर्जनाच छात्र सम्मेलन का आयोजन किया करेक्रम में अखिल भारती विद्यार्थी परिशत के प्रदेश अध्यक्ष मनोज वैशनव ने बताया कि परिशत के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष में यह आयोजन किया जा रहा है मोहला मानपूर चौकी और खैरागड चुईकदान गंड़ाई यह दोनों जीला मिला के तीनों जीला अर्थात राजनांदगा और दोनों जो अभी विवाजित हुए यसे नए जीले मिला के यह सभी विद्यारती समुदाय उपक्तित हैं इसमें विभिन्ना सेक्षी क्विश पर चर्चा होने वाली है उसके बाद में विद्यारती परिशत के विचारों को जन जन तक पहुचाने के लिए हम एक सोभाय आत्रा भी निकालेंगे और उस सोभाय आत्रा का समापन इस्ताल हम जाईस्थमचोक में करेंगे इस सम्मेलन में राजनाद गाओं के लावा खैरगण चुई खदान गंडई और मोहला मानपूर अंबागण के विद्यार्थी शामिल हुए इस सम्मेलन में केंज सरकार द्वारा लागू की गई नई शिक्षा नीती पर भी चर्चा की गई सम्मेलन के दोरान विद्यार्थियों ने रंगारंग सांस्कृति करक्रमों की प्रस्तुति दी साथ ही रैली भी निकाली कोरिया जिले मेल सिथ गुरुघासिदास राश्ट्री उध्यार में देजभर के राश्ट्रे इस्तर के ट्रैकर और परेटक पहुँच रहे हैं गुरु घासिदास राश्ट्री उध्यान में शेर चीता भालू सहित दर्जन प्रजाती के दुर्लव वन्यप्राणी मौजूद है गुरु घासिदास राश्ट्रे उध्यान के संचालत रंगानात रामकृष्ण ने बताया कि राश्ट्रे उध्यान के लिए एको टूरिज्म डेस्टिनेशन डेवलप किया जा रहा है उन्होंने बताया कि अब तक 13 बैज के लगभग 300 ट्रैकर ट्रैक कर चुके हैं पहला ऐसा ट्रैक है जो एक नेशनल पार्क में कर रहे हैं और इसमें अभी तक 13 बैज हो चुके हैं जिसमें लगभग 300 लोग इस साल में आ चुके हैं मतलब बिसंबर 15 से लेके अभी जनवरी 28 तक लगभग 300 लोग पॉंच चुके हैं और यह पूरे देश क्या विदेश से भी 45 लोग आ चुके हैं तो इसका मेजर यह है कि जो लोग आ अर्बन इरियास ने रहते हैं वह लोग अपने यहां पर आएंगे तो उनको जंगल का फील होगा यहां के ट्राइबल लाइफ स्टयल का फील होगा यहां पर जैसे जानवर होंगे उनकी प्रतियून का रुची होगा बहुत सारे बच् जब ऐसे जंगल में आते हैं तो उनको यह बाव आगे आ जाता है कि हमें प्रकृती को बचाना है प्रकृती का रक्षा करना है और उसका देखबाल भी करना है और जो भी यह है यह पूरा जीरो वेस्ट वाला ट्रेक्स है मतलब कुछ भी यहां पे ना प्लास्टिक है ना यहां पे जितना कच्रा वगेरा जो भी रहते हैं ट्रेक के पाथ वगेरा में वो भी ट्रेकर्स कलेक्ट करके अच्छी तरीके से डिस्पोस है यहां राश्ट्रे सरके ट्रेकर आ रहे हैं सभी का अपना अलग अनुभव है हमालियन टेक्स काफी किये हुए है जब यहां का जंगल टेक के बारे बदा चला रहा तो एक डिफरेंट एक्सपीरेंस लेना हम लोग आए थे काफी घने जंगल है छोटे मोटे जानवर भी हम लोग को मिले सांप मिल गया बिच्चू मिल गया स्वान सोफोर तो अच्छी थोड़ा सा इजी भी है और मज़ा भी आ रहा है ठंड नहीं है बहुत पहार में चलना पड़ गया है तो मज़ा आ रहा है यह बहुत डिफरेंट है क्योंकि मुझे वाइल लाइफ टेखना था पेडों के साथ रहना था लोगों से मिलना था तो फिर बहुत अच्छा लग है क्यांक हमने खुद बिलाए है और बतलब वह यह की एक्पेक्टेशन है कि कभी कोई जानवर हमें दिख जाए दूर से दिख जाए क्योंकि पास्टर नहीं आएंगे हमारे तो वह है और चल रहे हम सब साथ आज है फामिली इस तरह गुरु घासीदास राश्ट्री उद्ध्यान देश का ऐसा राश्ट्री उद्ध्यान बन गया है जहां ट्रैकिंग की व्यवस्था है अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से प्रधान मंत्री राजिस्थान दौरे पर भगवान देव नाराइन जनमुट्सों में हुए शामिल जी ट्वेंटी समूह की दो दिवसे स्टार्टप ट्वेंटी बैठक हैदराबाद में शुरू राज्य इस्तरी युवा महुत्सभ और लोग साहित्य सम्मेदन का राइपुर में हुआ रंगारंग आगाज और प्रधान मंत्री कलमन की बातकारिकर में देश-विदेश के शुताव के इससाथ करेंगे अपने विचार साजह इसे के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ नमस्कार